हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं एक बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है UP TGT PGT 2022 की परीक्षा के बारे में, यानी कि TGT PGT 2022 का विज्ञापन जो माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के माध्यम से निकाला गया था, जिसको बदल कर अब उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग बना दिया गया है। यानी कि जिस जगह पर माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड होता था उसी जगह को बदल कर सिर्फ नाम बदला गया है, वहां पर उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग का बोर्ड लग चुका है। सिर्फ बोर्ड ही नहीं लगा, बोर्ड के साथ में यहाँ पे तकरीबन 12 सदस्यों को नियुक्तियां भी दे दी गई हैं और इसके अलावा एक कार्यवाहक अध्यक्ष बना दिया गया है। कार्यवाहक अध्यक्ष का मतलब ये होता है कि जब तक मेन चेयरमैन की नियुक्ति नहीं हो जाती तब तक के लिए वो काम करने के लिए, डिसीजन लेने के लिए स्वतंत्र होगा और वो सभी वो काम कर सकता है जो मेन चेयरमैन करते हैं। लेकिन अब सबसे बड़ा और सबसे महत्वपूर्ण सवाल है उत्तर प्रदेश की UP TGT PGT भर्ती परीक्षा के बारे में, जिसका विज्ञापन तो 2022 में जारी कर दिया था, लेकिन वहां पर अगर सरकार सदस्य और अध्यक्ष को भेज देती तो शायद ये भर्ती 2022 में पूरी हो जाती। अब जो बीत गई सो बात गई, मुद्दे पे आते हैं कि अब ये परीक्षा कब हो सकती है। पिछले कई दिनों से अभ्यर्थी इस मामले को लेकर पूछ रहे थे कि सर अब नई शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन हो चुका है और गठन हो जाने के बाद में यहाँ पे काम भी शुरू हो गया है, समाचार पत्रों में जानकारियाँ भी आ रही हैं, लेकिन अब इसकी परीक्षा कब तक देखने के लिए मिलेगी जिससे कि हम टारगेट बनाकर अपनी तैयारी कर सकें। तो TGT PGT परीक्षा को कराने के लिए वर्तमान में दो सबसे बड़ी चुनौतियां हैं। पहली है चुनाव होना, क्योंकि चुनाव के समय किसी भर्ती को आयोजित कर पाना बहुत आसान काम नहीं है, किसी परीक्षा को करा पाना और भी आसान काम नहीं है, क्योंकि जिसके लिए 13 से 14 लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया हो वो परीक्षा चुनाव के बीच में नहीं हो पाती, पहला। दूसरी सबसे बड़ी समस्या है कि TGT PGT को लेकर अभी पेपर वगैरह बनने का प्रोसेस फिर से शुरू करना पड़ेगा, नए शिक्षा सेवा चयन आयोग को परीक्षा केंद्र बनाने होंगे, तो इन प्रोसेस में कम से कम कम से कम 1.5 से 2 महीने का समय तो लगेगा ही लगेगा और तब तक चुनाव भी खत्म हो जाएंगे। तो इन शॉर्ट अगर ये कहा जाए कि अब आयोग तो बन गया है, लेकिन अप्रैल और मई और जून ये 3 ऐसे महीने हैं जिसमें इस परीक्षा को आयोजित हो पाना बिल्कुल भी संभव नहीं है। हाँ, चुनाव के बाद वो बात अलग है कि जैसे ही चुनावी आचार संहिता खत्म हो, फिर यहाँ पे जो भी सदस्य और अध्यक्ष हैं वो अगर इस पर थोड़ी सी कार्रवाई शुरू कर दें तो उसके बाद इसकी परीक्षा को आयोजित किया जा सकता है। तो ये तो बात पूरे तरीके से कंफर्म है कि ये परीक्षा अभी आने वाले 2 या 3 महीने तक तो नहीं होने वाली है। उसके बाद में जैसे जैसे प्रोसेस आगे बढ़ेगा और जैसे जैसे जानकारी नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों से मिलेगी आप सभी को दी जाएगी। लेकिन अभी के लिए आप लोग मान करके चलिए कि कम से कम आपके पास में 3 महीने का समय तो मिल ही जाएगा।
हालांकि मुझे पता है कि सोशल मीडिया पे ऐसी भी जानकारियाँ आपको मिल रही हैं कि ये परीक्षा अक्टूबर, नवंबर या दिसंबर या 2025 में भी हो सकती है। उन पे जाने से बजाय आप सभी इस बात पे फोकस करें कि अब आयोग का गठन हो गया है, आयोग ने अब काम शुरू कर, कर दिया है। जैसे ही चुनाव खत्म होते हैं तो इन प्रोसेस को कहीं ना कहीं जल्दी से जल्दी शुरू किया जा सकता है। यानी कि मान कर के चलें कि आने वाले 2 से 3 महीने आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि इसी में आयोग ने TGT PGT को लेकर ऑलमोस्ट सभी काम करने हैं। इस भर्ती से संबंधित कार्यों के साथ साथ परीक्षा का पैटर्न और इसके अलावा नियमावली और भी बहुत सारी चीज़ें जो कि आने वाले 2 महीने या 3 महीने के अंदर सारी चीज़ें फाइनलाइज कर दी जाएंगी। और उम्मीद है कि जैसे जैसे प्रोसेस आगे बढ़ेगा वैसे वैसे शिक्षा सेवा चयन आयोग इसके बारे में जानकारी भी दे देगा कि कब तक ये परीक्षा होने जा रही है। लेकिन हाँ, चुनाव के बीच में तो अभी संभव है नहीं परीक्षा, उसके बाद ही हो पाएगी। तो उसके आधार पर आप लोग टारगेट बनाकर अपनी तैयारी कर सकते हैं। Thank you for watching this video.